Hardik Pandya बीते कुछ सालों से लगातार भारत के best pace bowling allrounder. Hardik team India के टॉप स्टार्स में से एक हैं। कुछ वक्त पहले तक हार्दिक को Team India का अगला कप्तान भी माना जा रहा था, लेकिन चीजें ऐसी तेजी से बदली कि हार्दिक वाइस कैप्टन भी नहीं रहे। हार्दिक ने 16 T20I और 3 वनडे मैच में भारत की कप्तानी की थी। जून 2022 से अगस्त 2023 के दौरान खेले गए इन मैचेस में भारत ने 12 जीते थे। इस प्रदर्शन के बाद लग रहा था कि Hardik T twenty world cup 2024 में भी भारत के कप्तान रहेंगे, लेकिन रोहित वापस आए, आते ही कप्तान बन गए। हार्दिक को वाइस कैप्टन बनाया गया, उन्होंने कमाल का प्रदर्शन किया, भारत वर्ल्ड चैंपियन बना। रोहित विराट रिटायर हुए, लगा कि हार्दिक टीम के अगले कप्तान बनेंगे। आईपीएल टीम गुजरात की सफल कप्तानी का ट्रैक रिकॉर्ड भी उनके साथ था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सेलेक्टर्स और नए हेड कोच ने मिलकर श्रीलंका टूर के लिए Suryakumar Yadav को कप्तान बना दिया, जबकि वाइस कैप्टन की पोस्ट मिली शुभमन गिल को। यानी देखते ही देखते हार्दिक सीन से गायब हो गए, और ये तब हुआ जब हार्दिक बेहतरीन परफॉर्म कर रहे थे। इसके बावजूद उन्हें किनारे कर दिया गया। हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक इसके पीछे का कारण थोड़ा अलग है। इनके मुताबिक हार्दिक के लिए चीजें बदलने के पीछे कम से कम दो बड़े कारण हैं। पहली तो उनकी fitness. One day world cup के दौरान उन्हें चोट लगी। चोट के चलते वो 4 महीनों से ज्यादा वक्त तक बाहर रहे। पहली बार नहीं था जब हार्दिक चोट के चलते लंबे वक्त तक क्रिकेट से दूर रहे हों। पीठ की समस्या के चलते वो लंबे वक्त तक बॉलिंग नहीं कर पाए थे। वनडे वर्ल्ड कप की चोट से लौटे हार्दिक ने आईपीएल 2024 में बॉलिंग तो की, लेकिन रोहित की वापसी ने उनका नुकसान करा दिया। हार्दिक टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में कप्तानी नहीं कर पाए। उससे ठीक पहले हुए आईपीएल 2024 में मुंबई का ड्रेसिंग रूम उनके साथ नहीं दिखा। टीम साफ तौर से खेमों में बटी हुई थी। हार्दिक को इस चीज का भी नुकसान हुआ है। हिंदुस्तान टाइम्स से बात करते हुए एक BCCI ऑफिशियल ने इस बारे में कहा था, वो मुंबई का ड्रेसिंग रूम नहीं जीत पाए। कई लोगों को लगा कि नेशनल टीम को एकजुट रखने के लिए उन पर भरोसा नहीं किया जा सकता। हालांकि इसके बाद भी वर्ल्ड कप तक हार्दिक को सेकंड बेस्ट तो माना जा रहा था, लेकिन रोहित और द्रविड़ के जाते ही चीजें एकदम से बदल गई। नए कोच गंभीर की सोच अलग थी। उन्होंने सीधे किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन ये स्पष्ट कहा कि वो किसी ऐसे कप्तान के साथ नहीं काम करना चाहते जिसका workload manage करना पड़े। श्रीलंका टूर की वनडे सीरीज से बाहर होने के फैसले ने भी हार्दिक का नुकसान किया और इन सब के बीच BCCI को प्लेयर्स का फीडबैक मिला। प्लेयर्स ने हार्दिक पर Suryakumar Yadav को प्राथमिकता देने की बात कही। बताया गया कि वो उनके साथ ज्यादा सहज हैं। इंडियन एक्सप्रेस ने इस बारे में लिखा, ऐसा कहा गया कि बोर्ड को मिले फीडबैक के मुताबिक प्लेयर्स को हार्दिक से ज्यादा सूर्या पर भरोसा था।
वो उनके साथ ज्यादा सहज थे। बीते साल ऑस्ट्रेलिया और साउथ अफ्रीका के साथ हुई सीरीज के दौरान सूर्या टीम के कप्तान थे और उनके शांत तरीके और बात करने के अंदाज से प्लेयर्स बहुत खुश थे। कई लोगों को ये भी लगता है कि उनका कप्तानी का तरीका रोहित जैसा ही है। हालांकि सूर्या को कप्तानी सौंपने का फैसला इतना आसान नहीं था। सिलेक्शन कमेटी और बोर्ड के कुछ लोगों को लगा था कि हार्दिक ही ठीक कप्तान होंगे और इसी के बाद कोच गंभीर और सिलेक्शन कमेटी के चीफ की राय ने सूर्य का काम बना दिया। इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो के लिए स्क्रिप्टिंग की है सूरज ने। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप लोग देखते रहिए The Lallantop स्पोर्ट्स। शुक्रिया।